जय हिंद दोस्तों, यहाँ पे amc center lucknow का फुल पीडीएफ चार्ट 20 पेज का आ चुका है, जिसके अंदर ऑल फॉर्मेट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे दोस्तों इंडेमनिटी बॉन्ड बीजी सेंटर के अंदर मांगा था, उसी प्रकार से इस सेंटर के अंदर भी मांगा है। No risk certificate, sponsorship certificate कैसे बनेगा, एक सर्विसमैन वाले बच्चे स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट कैसे बना सकते हैं वो भी बताऊंगा। ऑल एफिडेविट के फॉर्मेट्स आपको बता दूंगा ताकि आप इजीली बनवा सकते हैं। दोस्तों एज में वेरिएशन, नाम में वेरिएशन होगा तो क्या करना है, कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट कितने दिनों की लेके जानी है, स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट कौन कौन से इसमें चलने वाले हैं, एनसीसी के लिए क्या बेनिफिट होगा, टैटू पॉलिसी क्या है इस सेंटर में, प्रियोरिटी किसको मिलेगी, साथ ही साथ दोस्तों total vacancy कितनी है। तो ये सारे डाउट आपको कोई नहीं बताएगा दोस्तों, हर एक चीज़ आपको बारीकी से क्लियर करेंगे। वीडियो को शांति से पूरा देखें, थोड़ा बहुत लंबा हो सकता है, चल जाएगा, ठीक है दोस्तों। फिर भी कोई डाउट रह जाए तो कमेंट बॉक्स किस लिए दिया हुआ है, आप जरूर से कमेंट करें, हर एक का जवाब मिल जाएगा। लाइक कर दीजिएगा वीडियो को दोस्तों, नए हो हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब भी कर ही लेना, क्योंकि दोस्तों बड़ी मेहनत करके आप लोगों के लिए हम वीडियो कलेक्ट करके लेके आते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। फ्रेंड, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, uhq कोटा कॉलेज lucknow की भर्ती है, जिसमें amc center की भर्ती है। 15 से 30 नवंबर तक ये चलने वाली है। हर एक चीज़ आपको बता दी जाएगी। फर्स्टली हम बात करते हैं ट्रेड कौन कौन सी है, तो यहाँ पे दोस्तों nursing assistant, soldier general duty, general duty के अंदर एम्बुलेंस असिस्टेंट और ड्राइवर एमटी की यहाँ पे भर्ती है। साथ ही साथ ट्रेडमैन के 8वीं पास 10वीं पास वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। सोल्जर क्लर्क एसकेटी की भी यहाँ पे भर्ती है। सोल्जर क्लर्क एसकेटी सिर्फ एएमसी के जो बच्चे रिलेटेड हैं वही इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एड्रेस दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है, यही एड्रेस पे आपको जाना है। फिजिकल ट्रेनिंग डिपेट जो गेट है उसके अपोजिट में race course ground near captain Manoj Pandey, PVC चौक नंबर 2 मिलिट्री जो ट्रेनिंग बटालियन है, amc centre lucknow, ठीक है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात करते हैं कि total vacancy कितनी है। तो यहाँ पे आप जैसा कि देख पा रहे हैं, soldier technical, nursing assistant, clerk और जीडी के लिए दोस्तों अवेलेबल लिखा है। अवेलेबल का मतलब है कि काफ़ी वैकेंसियाँ होती है और ये बताई नहीं जाती। बात करते हैं ट्रेडमैन की वैकेंसियों की, तो यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली लिखा हुआ है कि सोल्जर शेफ यानी कि दोस्तों कुक जो होते हैं उनके लिए 20 vacancy है। इसके अलावा स्टीवर्ड के लिए 2 vacancy, टेलर के लिए 2 vacancy, ड्रेसर बार्बर को कहते हैं 3 vacancy है। म्यूजिशियन दोस्तों जिनको गाना बजाना आता है वो लोग जाके अप्लाई कर सकते हैं। ओपन कैटेगरी, बिना relation, बिना स्पॉन्सर, सिर्फ सर्टिफिकेट के। और दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें सोल्जर हाउस कीपर और मेस कीपर वाले जो बच्चे हैं 8वीं पास, उनके लिए total 30 vacancy है। एक चीज़ और बता दूं, Online अप्लाई करना होगा, कौन सी लिंक है आपको बता दिया जाएगा, कैसे भेजने, कौन कौन से डॉक्यूमेंट भेजने वो भी मैं बता दूंगा। वीडियो को अंत तक देखते रहिए, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे बात करते हैं शेड्यूल की, तो यहाँ पे टेंटेटिव शेड्यूल दिया हुआ है। इस इस डेट को आपको यहाँ पे जाना होगा, अलग अलग डेट वाइज यहाँ पे बच्चों को बुलाया गया है। दोस्तों यहाँ पे आप Age Cut Off देख लीजिए। सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट के लिए Age Cut Off है 1 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से 1 अप्रैल 2004। और पढ़ाई लिखाई तो 12वीं पास होनी चाहिए, आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होनी चाहिए, और जो 50% का टोटल एग्रीगेट है, 40% हर सब्जेक्ट में मार्क्स। उसी प्रकार से क्लर्क के लिए दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है सेम Age Cut Off है, और यहाँ पे सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए Age Cut Off थोड़ा सा कम होता है, 1 अक्टूबर 2000 से 1 अप्रैल 2004 के बीच में। उसी प्रकार से ट्रेडमैन और जो है ट्रेडमैन का सेम क्लर्क के जितना ही है। दोस्तों आपको बता दूं प्रियोरिटी किसको मिलेगी, तो यहाँ पे क्लियरली पांच प्रकार की प्रियोरिटी दी हुई है। पहली जो प्रियोरिटी है दोस्तों यहाँ पे लिबरलाइज फैमिली पेंशनर और जो ऑन रेजिमेंट जैसे कि एएमसी वाले बच्चे हैं उनको दी जाएगी। सेकंड जो प्रियोरिटी है वो disabled pensioner, special family pensioner उनको दी जाएगी। थर्ड जो प्रियोरिटी है दोस्तों सर्विसमैन एक्स सर्विसमैन वाले बच्चों को दी जाएगी, मगर वो एएमसी का होने चाहिए। फोर्थ जो है दोस्तों, फोर्थ और फिफ्थ जो प्रियोरिटी अदर सेंटर कॉप्स को दी जाती है। ठीक है, ये हो गई प्रियोरिटी वाली बात। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको कितने बोनस मार्क्स मिलने वाले हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं son of serviceman ex serviceman के लिए 20 मार्क्स मिलेंगे और 20 मार्क्स ही जनरल ड्यूटी सोल्जर ट्रेडमैन के लिए मिलने वाले हैं। स्पोर्ट्स कैटेगरी जो इंडिया नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे खेले हैं उनको भी 20-20 मार्क्स मिलेंगे। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पे अलग अलग चीज़ों के लिए मार्क्स दिए हुए हैं। एनसीसी के लिए भी यहाँ पे मार्क्स दिए हुए हैं, आप देख लीजिएगा 5 मार्क्स, 10 मार्क्स, 15 मार्क्स अलग अलग सर्टिफिकेट के हिसाब से इसमें दिए हुए हैं। आपको बता दें दोस्तों कैंडिडेट जो क्लर्क एसकेटी के ओ प्लस लेवल का सर्टिफिकेट लेके जाएंगे उसको 15 मार्क्स एडिशनल दिए जाएंगे। तो ओ प्लस लेवल का आपके पास सर्टिफिकेट है तो जरूर से लेके जाएं। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट भर्ती के दौरान डॉक्यूमेंट कौन कौन से लेके जाएं। तो आपको टोटल जितने भी डॉक्यूमेंट हैं उनको ओरिजिनल तो लेके जाना है, साथ में साथ आपको दोस्तों 12 सेल्फ अटेस्टेड उनकी फोटोकॉपीज भी लेके जानी है। तो अफिडेविट कौन कौन से हैं दोस्तों आप देख लीजिए, नीचे बताऊंगा अफिडेविट, सारे अफिडेविट आपको बता दिए जाएंगे आपको कौन कौन से अफिडेविट बनवाने हैं। रिलेशन सर्टिफिकेट आपको आपके रेजिमेंट से बनवा देना है जिसमें वाटरमार्क लगा हुआ रहेगा और वो भी आपको लेके जाना है। स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट कैसे बनेगा वो नीचे आपको दिखा दूंगा, बता देंगे कैसे बनाना है जिला सैनिक बोर्ड से। इसके अलावा ओरिजिनल जो एजुकेशन सर्टिफिकेट है वो तो लेके जाना है, साथ में आपको सेल्फ अटेस्टेड भी करवा लेना है। आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट स्कूल से बनवाना है, 20 फोटोकॉपी लेटेस्ट गुड क्वालिटी के आपको खुद के लेके जाना है। पेंशन बुक लेके जानी है दोस्तों, जो विडो हैं, विडो के बच्चे हैं और जो बैटल कैजुअलिटी के हैं उन लोगों को यहाँ पे पेंशन बुक लेके जानी होती है ओरिजिनल और दो फोटोकॉपी। इसके अलावा दोस्तों डिस्चार्ज बुक लेके जानी होती है एक्स सर्विसमैन वाले बच्चों को। बॉडी टैटू की बात करें तो दोस्तों बॉडी टैटू नहीं होना चाहिए शरीर के ऊपर, है भी तो छोटा सा अगर साइन है जो भी बैक साइड में है, उल्टे हाथ के पीछे साइड में छोटा सा है तो वो चल जाएगा, बाकी कहीं दिखेगा वहीं पर नहीं चलेगा। ठीक है दोस्तों, जिस हाथ से आप सलूट मारोगे उस हाथ में तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वो आपको बिल्कुल रिजेक्ट कर देंगे। डेथ सर्टिफिकेट भी है दोस्तों आपके पास तो वो भी आपको लेके जाना है इन केस ऑफ जो फादर और ब्रदर डिसीज हो चुके हैं तो। आधार कार्ड, पैन कार्ड और दोस्तों आपको दो सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपियाँ भी इनकी लेके जानी है। एनसीसी के सर्टिफिकेट हैं तो वो भी लेके जाएं, आपके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो वो भी लेके जाएं। आपके वेरिफिकेशन की तो पुलिस का प्री वेरिफिकेशन लेके जाएं, छः महीने के अंदर वाला होना चाहिए। शादी आपकी इक्कीस साल से कम है नहीं हुई तो अनमेरिड सर्टिफिकेट लेके जाएं। इसके अलावा दोस्तों आपको कोविड नाइन्टीन प्रिकॉशन वहाँ पे रखना है जो कि नाइन्टी सिक्स घंटे पहले की आपको कोविड नाइन्टीन R T P C R report लेके जानी है। फ्रेंड्स इसके अलावा यहाँ पे जो आपको जो डॉक्यूमेंट भेजने हैं वो देख लीजिए। यहाँ पे एक ईमेल एड्रेस दिया है U H Q dot second to none at the rate Gmail dot com के ऊपर पंद्रह अक्टूबर से पहले पहले आपको ये डॉक्यूमेंट भेजना है।
क्लास बारहवीं, आठवीं, दसवीं के मार्कशीट जिसकी फ़ोटो आपको खींचना है अडोब स्कैनर से, और आप या तो पीडीएफ में भेज सकते हैं या फिर जेपीजी में भेज सकते हैं। आप अटैचमेंट करके U H Q second to none at the rate Gmail dot com के ऊपर भेज दीजिए। स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट दोस्तों कैसा होता है वो नीचे बताऊंगा, उसको बनवाइए, भरिए, स्कैन कीजिए, भेज दीजिए। रिलेशनशिप सर्टिफिकेट जो कि बाई एमसी रिकॉर्ड या फिर आपका जो भी पर्टिकुलर रिकॉर्ड है वहाँ से जो बनवाया हुआ है उसको भी भेजना है। रजिस्टर्ड ईमेल और मोबाइल नंबर भी दोस्तों आपको भेजना है जो कि आधार कार्ड के साथ लिंक होने चाहिए। और मोबाइल के ऊपर आपके अगर दोस्तों डीएनडी की सुविधा है तो उसको आप बंद कर दीजिए, क्योंकि उसी अगर वो होगी तो आपके पास मैसेज वगैरह नहीं आएगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि variation of date of birth. अगर डेट ऑफ बर्थ में वेरिएशन है तो क्या होगा? तो दोस्तों तीन सौ छाछठ दिन के अंदर अगर वेरिएशन है तो चल जाएगा। अगर तीन सौ छाछठ दिन से एक दिन भी ऊपर नीचे है तो वो डेट ऑफ जो वेरिएशन है वो नहीं चलेगा। इसके लिए आपको एक एफिडेविट बनवा के लेके जाना है कि मेरी डेट ऑफ बर्थ जो है गलती से टाइप हो चुकी है मेरे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में और अपने रिलेशन सर्टिफिकेट में, तो वो चल जाएगा, इससे ज़्यादा का नहीं चलेगा। और अगर दोस्तों नाम में अगर वेरिएशन है तो स्पेलिंग में अगर मिस्टेक है तो चल जाएगी, मगर नाम ही पूरा चेंज है तो वो नहीं चलेगा। उसके लिए भी आप माइनर वेरिएशन के लिए एक एफिडेविट बनवा के लेके जा सकते हैं। फ्रेंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात करते हैं एफिडेविट कौन कौन से लेके जाने हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो एफिडेविट है वो आप देख लीजिए। ये जो है एफिडेविट जो कि दोस्तों सारे इसके अंदर आपने जितनी भी जानकारियाँ भरी है वो सारी इसके अंदर होती है, जैसे कि आपका नाम, पिता का नाम, आप कौन सी कास्ट, सब कास्ट, रिलीजन यानी धर्म कौन सा है, इसके अलावा आपका परमानेंट एड्रेस, पोस्टल एड्रेस, यहाँ पे दोस्तों आपने पिछले पाँच साल से कहाँ रहे हो, आप मैरिड हो, अनमेरिड हो, इन्वॉल्व तो नहीं हो आप किसी केस में, वो सारी चीज़ें। इसके अलावा कॉन्सेंट सर्टिफिकेट है दोस्तों यहाँ पे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं दो लाइन का कॉन्सेंट सर्टिफिकेट होता है, जिसमें आपकी एज अगर अट्ठारह साल से कम है तो आप इसको लिखवा लीजिए, आपके पिताजी अलाउ कर देंगे कि हाँ भाई हमारा बच्चा इसमें पार्टिसिपेट कर पाएगा। इसके अलावा दोस्तों ये जो खाने यहाँ पे बने हुए हैं ये आपके जो सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट वगैरह उनसे भरे जाएंगे, उनमें जो भी डेट दी हुई है, जो भी डिटेलमेंट है वो। इसके अलावा दोस्तों आपने कहीं रैली भर्तियाँ देखी है तो वो भी इसके अंदर भर दीजिएगा। और यहाँ पे आप खुद सिग्नेचर करेंगे, नोटरी करवाएंगे, किससे करवाएंगे, फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट से नोटरी करवाना है। दस दस रुपये का जो स्टाम्प पेपर है उसके ऊपर आपको इस पर नोटरी करवा लेनी है, सिग्नेचर ज़रूर से करवाएं तभी मान्य होगा। अब देख लीजिए स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट कैसा होता है। तो यहाँ पे स्पॉन्सर सर्टिफिकेट है जिसमें कि दोस्तों आई यानी कि मैं, यहाँ पे नंबर उनका आएगा, आपके पिताजी का नंबर आएगा, रैंक आएगी, ट्रेड आएगी और यूनिट कौन सी है वो आएगी। और यूएचक्यू कोटा के अंदर आई आल्सो क्लैरिफाइड दैट आपका नाम आएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ आएगी और यहाँ पे दोस्तों आप जो है फर्स्ट टाइम उनके लिए, उनकी तरफ से आप स्पॉन्सरशिप हो रहे हो army rally bharti के लिए, वो यहाँ पे साइन करेंगे आपके पिताजी स्पॉन्सरशिप। और इसके बाद में काउंटर साइन होगा दोस्तों, यूनिट का जो भी ओ सी सी ओ है वो लोग यहाँ पे साइन करके स्टाम्प लगा देंगे, डेट लिख देंगे, ठीक है। और ये डेट भी दोस्तों ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, लेटेस्ट वाला मांगते हैं। ज़्यादा पुराना होता है तो फिर वो बोलते हैं कि आप इसके बीच में कहीं स्पॉन्सरशिप हो चुके हो तो किसको पता है। जो लोग एक्स सर्विसमैन ये या फिर विडो हैं दोस्तों उनके लिए क्या है, आप जो है बाई विलेज का जो सरपंच है, हेड मास्टर है, प्रिंसिपल है, इनके द्वारा आपको जो है एक विटनेस के तौर पे करवा लेना है और जिला सैनिक बोर्ड से ये बनता है, ठीक है दोस्तों। तो ये फॉर्मेट वहाँ पे ले जाएं। इसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है इंडेमनिटी बॉन्ड, ज़रूर से लेके जाएं क्योंकि ये आपके लिए अच्छा है दोस्तों। इसमें आप प्रेसिडेंट को लिए लिखते हैं, आपके पिताजी लिखते हैं प्रेसिडेंट को कि मेरा बेटा जो यहाँ पे इसके लिए भर्ती के लिए जा रहा है, अगर इसको कोई इंजरी होती है, डिसेबिलिटी होती है, इलनेस होती है during the course of variation test, तो दोस्तों इसके लिए हम कोई जिम्मेदार नहीं होंगे, आपको कोई भी वहाँ से गवर्नमेंट की तरफ से फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। तो ये बनवा के लेके जाना होता है, ये सभी के लिए अच्छा होता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप साइन करेंगे, यहाँ पे आपके पिताजी साइन करके देंगे, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ये घर में बैठे बैठे बन जाता है। नो रिस्क सर्टिफिकेट भी आपको लेके जाना है, ये भी नो रिस्क सर्टिफिकेट उसी प्रकार से है, आपके पिताजी आपको अलाउ करते हैं, यहाँ आपको साइन कर लेना है और दोस्तों यहाँ पे नीचे आपके पिताजी वगैरह साइन काउंटर साइन कर देंगे। तो ये हो गया नो रिस्क सर्टिफिकेट। और एक बचा कोविड नाइन्टीन का R T P C R वाला, तो नाइन्टी सिक्स आवर वाला आपको R T P C R report लेके जाना है। दोस्तों वीडियो लंबा हो गया, उसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ, मगर हर एक जानकारी कवर करना बहुत ज़रूरी होती है। तो चलिए मिलते हैं लेटेस्ट अपडेट के साथ। आप एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो दोस्तों तो हमारा एक चैनल है नया, जिसमें कि आपको पढ़ाया जा रहा है कंप्लीट एस के बुक्स और अदर मैथमेटिक की क्लासेस, तो आप वहाँ से भी पढ़ाई शुरू करते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहले कमेंट में मिल जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, ऑल द बेस्ट.